हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस प्रेजेंटेशन में जो प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज ऑफर की जा रही है MFI के थ्रू उसके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे। और इसमें हम जो दो केसेस को हम देखेंगे, एक तो Equitas Small FInance Bank को हम रिव्यू करेंगे और Midland Micro FInance को हम रिव्यू करेंगे। और Midland Micro FInance जो है वो पंजाब में बड़ी एक्टिव MFI है। इन्होंने हमारे कुछ इवेंट्स को जो हमने अभी पीछे अपने सीरीज़ ऑफ इवेंट्स किए थे फाइनेंशियल लिटरेसी पे रूरल बेल्ट के अंदर, उसमें उन्होंने काफ़ी हमें सपोर्ट किया स्पॉन्सरशिप देके। सो हम लेट्स स्टार्ट इसी माइक्रो फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशन जो हैं उनका मेन एम है कि वो unemployed and low income group को केटर करें, यानी उनके पास जहाँ वनरेबिलिटी है, जहाँ रिस्क फैक्टर बहुत हाई है, ये उनको केटर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो नेचुरली जहाँ पे भी रिस्क ज़्यादा होता है वहाँ रिटर्न की एक्सपेक्टेशन भी ज़्यादा होती है और इसलिए रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है इस सेगमेंट में थोड़ा सा ज़्यादा होता है। इसमें हम लोग कहीं ना कहीं स्मॉल बिजनेस को इनिशिएट करने के लिए लोन देने की बात कर रहे हैं और इसको एथिकल लेंडिंग प्रैक्टिसेस के साथ कनेक्ट कर रहे हैं। मतलब no doubt rate of interest थोड़ा सा ज़्यादा है, बट स्टिल इस पे हम अगर आप ये इग्नोर कर दें रेट ऑफ इंटरेस्ट को, आप देखें इस सेगमेंट को कोई लोन देने के लिए रेडी नहीं है, रिस्क का एलिमेंट बहुत ज़्यादा है। तो आपका ये फाइनेंस का ही कंसेप्ट है कि जहाँ रिस्क बहुत ज़्यादा है वहाँ रिटर्न की एक्सपेक्टेशन भी बढ़ जाती है। तो यहाँ पे भी जो सेगमेंट में इन्वेस्ट कर रहे हैं उन लोगों को कंपैरेटिवली थोड़ा सा ज़्यादा रिस्क लेना पड़ रहा है, तो जो बेनिफिशरी है, जो कस्टमर है, उसको भी इंटरेस्ट रेट थोड़ा ज़्यादा ही पे करना पड़ रहा है। थोड़ा सा साउंड्स लाइक अनईजी, बट ऐसा ही है। एंड गवर्नमेंट के पूरे इनिशिएटिव्स हैं अभी कि इस प्रोसेस को थोड़ा स्ट्रीमलाइन किया जाए और आने वाले टाइम में इस लोन को और चीपर कैसे बना सकते हैं हम, क्योंकि ये वनरेबल सेगमेंट है जिनके पास कोई एक्सेस नहीं है और अगर हम सही मायने में उनको एक्सेस देना चाह रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं हमें उनको चीप फंडिंग देनी पड़ेगी, कहीं ना कहीं उनको मार्केट के कॉम्पिटिटिव रेट्स पे लेके आना पड़ेगा। अब इसमें माइक्रो फाइनेंसिंग कंपनीज जो हैं बहुत सारे टाइप के फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स ऑफर करते हैं, जैसे सेविंग है, क्रेडिट है, क्रेडिट को हम लोन भी कहते हैं, लीजिंग है, इंश्योरेंस की फैसिलिटीज़ मिलती हैं और रेमिटेंसेस के लिए, कैश ट्रांसफ़र के लिए भी हम इनको असिस्ट करते हैं थ्रू माइक्रो फाइनेंसिंग। तो इसमें बहुत सारे टाइप ऑफ इंस्टीट्यूशंस इनको असिस्ट कर रहे हैं, जैसे बैंक्स हैं, एनजीओज भी बैंक्स के साथ कोलैबोरेट करके काम कर रहे हैं, क्रेडिट एंड सेविंग सोसाइटीज़ है, है ना, एसोसिएशन, कोऑपरेटिव कोऑपरेटिव्स मतलब ग्रुप्स बने हुए हैं लोगों के। और फिर उसके बाद इसमें financial and in financial sources से लाइक इनफॉर्मल इन इनफॉर्मल सोर्सेज, मतलब हम जो कहने की बात कर रहे हैं, ये एक्चुअली यहाँ पे हमारा ये रख रहे हैं कि इन पर्टिकुलर सेगमेंट्स के अंदर जहाँ रूरल पुअर को पैसे की कमी है वहाँ पैसा देने का है। प्लस कभी कभी हम नॉन मॉनेटरी टर्म्स में भी बात करते हैं, जैसे कोई एडवाइजरी सर्विसेज है, कोई कंसल्टेंसी है, कोई उनको ट्रेनिंग देने का है, ये सारी चीज़ें भी हम उनको केटर करने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ कुछ एग्जांपल्स दिए हुए हैं माइक्रो फाइनेंसिंग सर्विसेज के। ग्रुप लोन दिए जाते हैं, इंडिविजुअल लोन भी मिलते हैं, बिजनेस लोन के बिजनेस सेगमेंट के लिए, एग्रीकल्चर लोन है, इंश्योरेंस फैसिलिटी है, मनी ट्रांसफ़र है, एनर्जी लोन है कि भाई आपके पास क्लीन एनर्जी होनी चाहिए। जैसे आप देखें पॉल्यूशन अगर वगैरह फैलाया जा रहा है, आ, क्योंकि ये सेगमेंट वनरेबल सेगमेंट है तो इनके पास कोई अपने रेगुलर सोर्सेज नहीं है, कोई सस्टेनेबल मॉडल नहीं है। अब देखेंगे ये अभी नरेंद्र मोदी जी के गवर्नमेंट में इन्होंने अभी गैस कनेक्शन सबको करा, उससे पहले नहीं था या गवर्नमेंट इस तरीके से नहीं सोच रही थी। तो यही है सेगमेंट जो कहीं ना कहीं अगर आप उनको सही से ट्रेन कर दें तो आपके जो एनवायरमेंटल लाइक जो इम्बैलेंस है उसको थोड़ा सा कंटेन किया जा सके, कंट्रोल किया जा सकता है। यानी लोग लकड़ी से अपने रोटी बनाने की जगह आप ये यानी रेगुलर गैस कनेक्शन जो है आपको उसको यूज़ करके करें तो देखें आपका एक तो जो हेल्थ प्रैक्टिसेस हैं रूरल बेल्ट में वो थोड़ी इम्प्रूव की जा सकती है, है ना। और उसके बाद सेविंग अकाउंट्स भी हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो कहीं ना कहीं आप देखें इस साइड आरबीआई का एक कोड दिया हुआ है जिसमें उन्होंने बताया कि माइक्रो फाइनेंसिंग मूवमेंट जो है उसने कॉमन पीपल को बहुत बेनिफिट किया है एंड उसकी फ्लेक्सिबिलिटी जो है it is tremendous, जो बैंक्स नहीं दे सकते हैं जो माइक्रो फाइनेंस कर पा रहे हैं, है ना। और इस इस स्लाइड में हमने थोड़े बेनिफिट्स देखने की कोशिश की है कि माइक्रो फाइनेंसिंग में बेनिफिट्स क्या हैं। जैसे इमीडिएट फंडिंग आती है आपके पास, आपको लोन का एक्सेस मिल रहा है, लोन रीपेमेंट पे आपको अच्छे रेट्स मिलते हैं, है ना। अगर देखें ऐसा है कि यहाँ पे रिस्क के प्रोपोर्शन में आपको चार्ज किया जा रहा है। अगर आप रेगुलर रीपेमेंट्स करते रहते हैं तो कहीं ना कहीं इंटरेस्ट रेट सबवेंशन मीन्स जब भी कोई आपको सब्सिडी मिलती है या कुछ एग्जम्पशन मिलती है तो उसको लेने में आपको आसानी रहती है। लेकिन अगर आप डिफ़ॉल्ट कर रहे हैं तो आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो थोड़ा सा टाइम के अकॉर्डिंगली एंड डिले के अकॉर्डिंगली वो बढ़ता जाता है, तो उसको थोड़ा अवॉइड करना है। एंड you see यहाँ पे बहुत अपॉर्चुनिटी है, लोग इस पैसे को लेके अपने बच्चों की एजुकेशन के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं, घर के रेनोवेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं, अपना बिजनेस एक्सपैंड कर सकते हैं, या जो बिजनेस नहीं अभी स्टार्ट हुआ खाली आइडिया में उसको भी इनिशिएट कर सकते हैं। And actually it leads to job creation. ये एक्चुअली आपको कहीं ना कहीं कोई source of income, source of livelihood देता है और ओवरऑल सोसाइटी को ही इससे इकोनॉमिक गेन्स आते हैं। देखिए आप एक दुकान खोलते हैं, दुकान से कुछ सामान बेचना शुरू करते हैं, देखिए एक तो आपने एज अ सप्लायर सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करना शुरू कर दिया, दूसरा इससे जो इनकम हो रही है उससे आप अपने और अपनी फैमिली के लिए सस्टेनेबल लाइवलीहुड की बात कर रहे हैं। यानी मैं सस्टेनेबल लाइवलीहुड बार बार रख रहा हूँ क्योंकि आप देखेंगे माइक्रो फाइनेंसिंग का जो एम है, अल्टीमेट एम है, वो यही कि ये जो वनरेबल सेगमेंट है जिसके लिए सस्टेनेबिलिटी नहीं है, आप उसको कैसे ना कैसे करके एक सस्टेनेबल मॉडल दे दीजिए कि वो अपना खर्चा खुद से निकाले और उसके लिए उसको थोड़ा सा इनिशियल सपोर्ट चाहिए एक बार वो, क्योंकि हर कोई अपनी प्रॉब्लम से बाहर निकल के आना चाहता है। तो जो लोग आपकी इस मॉडल को समझ पा रहे हैं और ठीक से रिस्पॉन्ड कर पा रहे हैं एज़ पर रिक्वायरमेंट, उन लोगों को तो ज़रूर इस मॉडल में बेनिफिट मिलना ही चाहिए। अब यहाँ पे कुछ क्रिटिसिज्म्स भी हैं माइक्रो फाइनेंसिंग की कि ये एक्चुअली बहुत एक्सप्लॉयटेटिव रेट ऑफ इंटरेस्ट है, डेट ट्रैप है, और जो मनी मिलता है इस लोन में वो बहुत कम होता है डिपेंडिंग ऑन your situation. और आप देखें ना, आपको लोन चाहिए, ये पैसे, ये लोग वो हैं जो कहीं से लोन नहीं ले पा रहे हैं, तो अगर आप इनको लोन दे रहे हैं और इतना ज़्यादा रेट चार्ज कर रहे हैं तो आप उनको डेट ट्रैप में डाल रहे हैं। जो बॉन्डेड लेबर का कंसेप्ट होता था वही है कि आपने एक बार लोन लिया तो आप हमेशा के लिए एक डेट ट्रैप में पड़ गए और उसको रीपे नहीं कर पा रहे हैं। वहाँ पे ये होता था कि वहाँ पे फिर एक टाइम के बाद जब लोन रीपे नहीं होता था तो आदमी को एज अ लेबर यूज़ कर लिया जाता था, पूरी लाइफ लाइफ वो काम करता था। ऐसा इसमें नहीं है, बट यहाँ पे जो लेंडर्स हैं उनके लिए भी रिस्क फैक्टर रहता है फिर, क्योंकि रिकवरी, अल्टीमेट रिकवरीज मुश्किल हो जाएगी। और इसमें एक चीज़ और हम यहाँ पे बात रखें कि जो rate of interest micro financing loans के ज़्यादा है, वो इसलिए भी ज़्यादा है क्योंकि जो डिफ़ॉल्ट होता है ना, उसके लिए प्रोविजनिंग करनी पड़ेगी, आपको कुछ पैसा रिजर्व में रखना पड़ेगा, और वो रिजर्व आप कहाँ से क्रिएट करेंगे, तो उस रिजर्व का भी एक वेट आपके इंटरेस्ट रेट में होता है, इसलिए थोड़ा सा ही कॉस्टली है और आरबीआई भी इसको मॉनिटर करता है। तो इसके बाद हमने देखा कि जो इंटरेस्ट एलिमेंट है वो बहुत हैवी है। आंध्र प्रदेश का रेफरेंस रखा गया 2010 में, वहाँ क्राइसिस होके हटे एंड काफ़ी लोगों ने सुसाइड कमिट किया है। And over indebtedness, multiple lending, ये कुछ पॉइंट्स हैं जहाँ पे आप देखेंगे कि अभी भी डिबेट है कि एक से ज़्यादा अगर लेंडर्स ने पैसा देना शुरू कर दिया तो उनकी कैपेसिटी की असेसमेंट जो हो रही है वो ठीक से उसको हम यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। कोई कॉमन डेटाबेस नहीं है जहाँ पे हम इंफॉर्मेशन शेयरिंग करें और मल्टीपल लेंडिंग को अवॉइड कर सकें। तो अगर इंटेंट किसी की ख़राब हो गई तो फिर you can not manage this. और pricing is again a debate, और हमें यहाँ पे जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है उसको रिव्यू करने की ज़रूरत है। अभी माइक्रो फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो आरबीआई के अंडर है, लेकिन हमें इसके लिए एक स्पेशलाइज्ड एपेक्स बॉडी रखनी चाहिए, क्योंकि इनका जो मॉडल है वो बैंक से काफ़ी सिमिलर होते हुए भी बड़ा कॉस्टली है, तो इनमें रिस्क फैक्टर्स अलग हैं, तो इसलिए बेटर कि अगर हम इसको थोड़ा अलग से एक रेगुलेटर ला सकें जो इनके पर्टिकुलर कंसर्न्स को ही टेक केयर करें। आ, Thank you. इसके बाद मैं आपको आ, कुछ बैंक्स की वेबसाइट पे लेके चलता हूँ जहाँ पे हम आ, उनके फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स को थोड़ा डिटेल में देख सकेंगे। पहला बैंक जो हमने देखा था वो Equitas माइक्रो फाइनेंस था। आप देखें ये Equitas Micro Finance की वेबसाइट है। इसमें आप अगर बिजनेस सेगमेंट में आके देखेंगे तो आपके पास यहाँ पे कुछ टाइप के लोन्स मेंशन किए हुए हैं। गोल्ड लोन है, होम लोन है, एग्रीकल्चर लोन है, लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी है, व्हीकल लोन है, यूज्ड कार फाइनेंस है एंड माइक्रो फाइनेंसिंग सेगमेंट है। क्योंकि हमारा सब्जेक्ट माइक्रो फाइनेंसिंग है तो हम इसे देखें। बट एक ये क्या बात हुई कि आप ये सारा ही दे रहे हैं और माइक्रो फाइनेंसिंग एक सब सेगमेंट है। देखें Equitas Small Finance Bank जो है वो एक बैंक है, नॉन बैंकिंग नहीं है। एन बी ये एक माइक्रो फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशन नहीं है। पहले ये MFI सेगमेंट में ऑपरेट करते थे, लेकिन अब ये उससे इनका स्केल अप किया है, इन्होंने अपना होराइजन बढ़ाया है और इनको स्मॉल फाइनेंस बैंक का जो टैग मिला है तो ये लोनिंग में दूसरे सेगमेंट्स भी करते हैं। बट चलिए हम तो खाली माइक्रो फाइनेंसिंग पे चलते हैं। जब हम इसको देख पा रहे हैं तो आप यहाँ देखेंगे कि जो एम एफ आईज हैं वो इंडस्ट्री में इनको कुछ रिकग्निशन मिली है अपने काम के लिए। मैं थोड़ा सा इसको स्केल बढ़ाने की कोशिश करता हूँ। हाँ देखिए Equitas Small Finance को अगर आप देखें तो इनका यहाँ पे देखें माइक्रो फाइनेंसिंग इंडस्ट्री जो है वो उनका एवरेज रेट ये दिखा रहे हैं thirty five to forty percent. Just imagine करिए कि दो ढाई साल में आपका सारा पैसा डबल। एफडी के रेट्स हमारे मार्केट में छः से सात परसेंट है, लेकिन लोन के रेट देखें thirty five to forty percent, बिल्कुल इरेशनल है, बट यही मार्केट के प्रैक्टिसेस हैं। अब उसमें ये फर्स्ट लोन रेट बता रहे हैं और फर्स्ट वेरी फर्स्ट अभी उसकी सिचुएशन कितनी इंप्रूव हो गई है। अब उनके लोन रेट्स काफ़ी कॉम्पिटिटिव हैं, इसके ऑलमोस्ट हाफ के करीब आ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद इन्होंने रियल रेट्स पब्लिश करने का अपना क्लेम लिया कि हमने फर्स्ट टाइम अपना रियल रेट्स को कस्टमर की पासबुक में प्रिंट करके उसको देना शुरू कर दिया। यूजुअली क्या होता है, ये डिस्क्लोजर नहीं होता है कि क्या रेट चल रहा है। और ये जो इस ये स्टेटमेंट दे रहे हैं, ये इन्होंने एक micro M F transparency dot O R G की रिपोर्ट का सोर्स लेते हुए रेफर किया है। इंडिया में ये अपनी रिपोर्टिंग ट्रांसपेरेंसी लेके आ रहे हैं। एंड then इनकी efficiencies in operation is very good. Let's go forward. देखिए इंटरेस्ट रेट इन्होंने दिखाया है कि इनके मैक्सिमम इंटरेस्ट रेट जो है वो ट्वेंटी सिक्स परसेंट है, पहले फोर्टी परसेंट तक जाता था और अभी एवरेज ट्वेंटी थ्री है। एवरेज ट्वेंटी थ्री मतलब सबसे कम अठारह परसेंट, सबसे ज़्यादा छब्बीस। तो सारे लोन पोर्टफोलियो को उठा के वेटेड एवरेज कैलकुलेट करें तो वो ट्वेंटी थ्री परसेंट के करीब आ रहा है। तो is is decent, is still comparatively decent जो पहले था उससे। दूसरा, इन्होंने यहाँ पे अपने इंटरेस्ट रेट को लोन के साइज़ के हिसाब से बताने की कोशिश की है। लोन टिकट साइज़ का मतलब ये है कि एक इंडिविजुअल को ऑन एन एवरेज हम कितना पैसा दे रहे हैं। इन्होंने अपने टोटल तीन स्लैब्स बनाए हैं, less than twenty five thousand, greater than twenty five thousand, ये दो सेगमेंट बना के और तीसरे में डाला है एवरेज इंटरेस्ट रेट क्या है। तो पहले वाले सेगमेंट में जहाँ आपके वैल्यू जो है less than twenty five thousand है, यानी आप समझें कि जो आदमी छोटे छोटे लोन ले रहा है तो उसको हम थोड़ा ज़्यादा चार्ज करते हैं। जो आदमी हमसे ज़्यादा लोन ले रहा है उसको हम कंसेशन देने की कोशिश करते हैं। और एक परसेंट की वेरिएशन दिख रही है यहाँ पे चौबीस और तेईस में, और एवरेज वो तेईस है। इसका मतलब क्या है, ज़्यादातर लोगों को हमने इस कैटेगरी में रखा हुआ है greater than twenty five thousand में, ठीक है, क्योंकि पच्चीस हज़ार से नीचे तो आप भी I don't know कैसे उस उस लोन को कैसे प्रॉपरली यूटिलाइज कर पाएंगे, बट उस सेगमेंट में ऐसा ही है, उस सेगमेंट की रिक्वायरमेंट ही ऐसी है कि जहाँ पे आपको हो सकता है किसी मेडिकल इमरजेंसी के लिए चाहिए, कुछ रेनोवेशन के लिए चाहिए, ठीक है। यहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ी की बात की है। प्रोसेसिंग फ़ी क्या होता है, जब भी आप लोन लेते हैं तो लोन लेने के टाइम पे आपको एक फ़ाइल चार्ज पे करना पड़ता है। तो उसमें ये बता रहे हैं कि जब आपके लोन का साइज़ पच्चीस हज़ार या उससे कम है तो हम कुछ नहीं ले रहे हैं, लेकिन अगर पच्चीस हज़ार से ज़्यादा जो हद से हमारा लोन पोर्टफोलियो एक्चुअली है इस वाले केस में, तो पच्चीस हज़ार से ज़्यादा तो उसमें हम one percent plus G S T ले रहे हैं। तो टोटल लोन वैल्यू का वन परसेंट ले रहे हैं। लेट से पच्चीस हज़ार है तो आपको इसमें वन परसेंट जो है वो ढाई सौ रुपये के करीब पड़ेगा, ठीक है। ढाई सौ रुपये प्लस जीएसटी चार्ज करते हैं, ढाई सौ भी बहुत है, लेकिन अब क्या करें, उनको भी तो अपने खर्चे निकालने हैं। दूसरा, अब लोन के ऑप्शंस उन्होंने बता दिए, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। अब किसी भी इंस्टीट्यूशन MFI के अंदर जाओगे तो उसमें एक first cycle, second cycle, third cycle, fourth cycle कुछ क्राइटेरिया दिया है। What it means कि आप देखें, एक आदमी अगर मार्केट में फर्स्ट टाइम आके बोरो कर रहा है तो हम उसको फर्स्ट साइकिल में ही रखेंगे जिसने आज तक कभी लोन नहीं लिया, और उसमें हमारा maximum amount Equitas small finance bank के थ्रू थर्टी फाइव थाउजेंड ही है। आप इतना ही अमाउंट अवेल कर सकते हैं। आप जब पहला लोन रीपे कर देते हैं तो आप सेकेंड साइकिल के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। सेकेंड साइकिल में आप देखें आपका अमाउंट भी बढ़ जा रहा है, थर्टी फाइव से फोर्टी हो गया, फोर्टी से फिफ्टी हो जाएगा थर्ड साइकिल में, और फोर्थ साइकिल में सिक्सटी थाउजेंड तक जा रहा है। तो what it means कि लाइक एक आदमी को हम over a period of time gradually उसका जो लोन अमाउंट है वो स्केल अप करते हैं। इन्होंने दूसरे लोन्स के बारे में भी बताया, विद्या लोन है एंड इनकम जनरेटिंग लोन है, पाँच हज़ार से दस हज़ार या पंद्रह हज़ार, you see ये सारे जो हैं वो कुछ कंडीशंस के साथ आते हैं, किस में लेंगे किस में नहीं लेंगे। हाँ, यहाँ एक और बढ़िया चीज़ इन्होंने बताई है कि देखें Equitas Small FInance Bank जहाँ खुद ब्रांच खोल के डील कर सकता है वहाँ वो खुद करता है, जहाँ वो नहीं जा सकता वो किसी थर्ड पार्टी की सर्विसेज ले लेता है। जैसे उड़ीसा और उत्तर प्रदेश में, उड़ीसा मेरी स्टेट एंड उत्तर प्रदेश, ये दोनों में उन्होंने new opportunity consultancy private limited करके एक एजेंसी है जिसको हायर किया है। और ये देख सकते हैं आप उड़ीसा में भद्रक, कटक, गंजाम, जाजपुर के अंदर केउंझर, मयूरभंज, नयागढ़ और पुरी, यही डिस्ट्रिक्ट्स को कवर कर रहे हैं थ्रू बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट मॉडल। अब बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट मॉडल में क्या होता है कि जैसे हमने कुछ गाँवों के लिए एक रिप्रेजेंटेटिव बना लिया, एक इंडिविजुअल बना लिया जो इन गाँव में टाइमली इंटरवल पे मूव करेगा, जिस टाइम के बारे में लोगों को पता रहेगा उनसे वहाँ पे वो लेन देन का काम करेगा और फिर आके अपने मेन रिपोर्टिंग अथॉरिटी को बताएगा। तो ये जो बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट मॉडल है ये बड़ा सक्सेसफुल है क्योंकि इसमें ज़्यादा कॉस्ट नहीं लगती है, आपको रिसोर्सेज की ज़रूरत नहीं है, आपको एक एक एम्प्लॉय चाहिए जो कि आप टेंथ प्लस के बाद, plus two, sorry, plus two के बाद किसी को भी ले सकते हैं। हाँ, उसको थोड़ी सी ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है, उसको कुछ डिवाइसेस यूज़ करने आने चाहिए, पॉइंट ऑफ सेल मशीन उसको मिलेगी जिससे वो लेन देन वहीं पे कर पाएगा और उसके बाद उसकी रिपोर्टिंग अपनी ब्रांच में आके कर पाएगा। ठीक है, वैसे ही इन्हों का एक और एजेंसी से भी टाइप है, सोनाटा फाइनेंस प्राइवेट लिमिटेड, जो बिहार और उत्तर प्रदेश में केटर कर रहे हैं। क्योंकि उत्तर प्रदेश बहुत बड़ी स्टेट है तो इसमें एक एजेंसी से नहीं हो सकता, तो मल्टीपल एजेंसीज को एंगेज कर रहे हैं वो लोग। और ये तो डायमेंशन था हमारा for Equitas small finance bank. उसके बाद हम अगर आप देखेंगे यहाँ पे आपके पास इन्होंने सारे करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट, ये इंस्टीट्यूशनल गवर्नमेंट के ट्रांजैक्शंस भी ये कर रहे हैं। यहाँ पे इन्होंने loans, working capital, agri business सारे सेगमेंट एक एक करके करे हुए हैं। तो आपको इसको देख के ऐसा लगता है कि ये कहाँ से माइक्रो फाइनेंसिंग के लिए, तो ये एक्चुअली कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ये एक्चुअली ये प्रॉपर बैंकिंग कर रहा है। हाँ, माइक्रो फाइनेंसिंग इनका पुराना निश एरिया था, लेकिन अब धीरे धीरे उन्होंने वो निश एरिया को चेंज करना शुरू करा हुआ। ठीक है, उसके बाद इन्होंने अपने इन्वेस्टर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कोट किया। एन आर आईज़ को ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट क्लाइंट बेस मांग रहे हैं अपना, क्योंकि उनकी तरफ से बहुत फंडिंग वगैरह आती है, एन आर आई के फंड्स आते हैं। हाँ, तो आपको फॉरेक्स चाहिए होता है, फॉरेन एक्सचेंज में एन आर आईज़ के थ्रू अगर ये डील कर रहे हैं तो फॉरेक्स जो रिस्क रहता है, करेंसी रिस्क, वो इन इंस्टीट्यूशन को अब होने लगा। Let's go to the second agency which is Midland Micro Finance. आप यहाँ देखें, Midland Micro Finance जो है उसने ऑलमोस्ट बहुत लंबा टाइम नहीं है इनका मार्केट के अंदर, बट you see ये 11 साल इनके कंप्लीट हो गए हैं। दो हज़ार लाइक इक्कीस में इनकी पीछे रेटिंग होके हटी है, उसमें ट्रिपल बी प्लस इनको रेटिंग मिली है। What it means कि रेटिंग मतलब इनकी एक तरीके से क्रेडिबिलिटी, एक रेटिंग एजेंसी इनके डेटा सेट्स को यूज़ करके इनको एक रेटिंग दे रही है। रेटिंग का मतलब एक अपनी ओपिनियन कोट कर रही है। यहाँ देखें अगस्त 2021 में दिया है, आ, और ये एक्चुअली रेटिंग इज़ मस्ट, क्योंकि जब आप ऐसी इंस्टीट्यूशंस में इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं as a investor, as a sponsor, as a financer, यानी आप इन इंस्टीट्यूशन एम एफ आईज़ को पैसा देने की बात कर रहे हैं, तो आपको ये इंश्योर जरूर करना चाहिए कि are they actually contributing और नॉट। यहाँ नीचे उन्होंने अब अपने माइलस्टोन के बीच में दिखाया है कि उनके कस्टमर बेस साढ़े चार लाख से ज़्यादा है, ब्रांचेस टू फिफ्टी थ्री से ज़्यादा है, और हंड्रेड परसेंट वो वेरीफाई कर पा रहे हैं कि उनके जो लोन एक्चुअली गिवन है वो आ, सही पर्पज़ पे यूटिलाइज हो रहा है। और देखें कितने करोड़ों का इन्होंने बिजनेस कर दिया है। यहाँ इन्होंने लोन पोर्टफोलियो को दिखाया कि इनका बिजनेस लोन है, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज को भी फंडिंग कर रहे हैं, टॉप अप लोन कर रहे हैं ये।
और सिचुएशन के हिसाब से। और इनकी वेबसाइट आप देखेंगे तो सब का सब ऐसा ही दिखेगा कि जैसे बेचारे ये निगलेक्टेड सेगमेंट कोई कवर कर रहे हैं। निंदर कौर कोई है, उन्होंने अपनी स्टेटमेंट दी है कि loan help me to increase my income and sales. Midland micro finance जो है उनकी लाइफ में उनको डिग्निटी दे पा रहे हैं। और यहाँ पे ये इंस्टीट्यूशन ने अपनी कुछ पिक्चर्स लगा रखी है जो कि वो अपने डिफरेंट इवेंट्स के ड्यूरेशन में उन्होंने क्लिक की है पास्ट में, ठीक है। और ये देखें थोड़ा सा नीचे, इनका जो मेनली सिस्टम है वो कहीं ना कहीं जॉइंट लाइबिलिटी ग्रुप्स से डील करने का प्रोसेस है। Joint liability J L G model में क्या होता है कि आप एक ग्रुप बनाते हैं और उस ग्रुप की कंबाइंड लाइबिलिटी एस्टैब्लिश कर देते हैं। एस एच जी मॉडल में ये नहीं होता। एस एच जी में सब लोग इंडिपेंडेंटली आ रहे हैं, नो डाउट वो ग्रुप में है, लेकिन हम जब लोन देंगे वो वन टू वन देंगे और ग्रुप के बाकी मेंबर्स एक सोशल प्रेशर बिल्डअप कर सकते हैं, बट किसी की ऑब्लिगेशन नहीं है। बट इस वाले में आपको अंडर ऑब्लिगेशन करना होता है। अब फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए बड़े एक्टिवली ये पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ये रिसोर्सेज की जो वेबसाइट्स हैं वो हमने अपनी प्रेजेंटेशन में लास्ट टाइम यूज़ की थी, वो भी इनकी तरफ से यहीं से आ रही है। और यानी आप देखेंगे they are into loan, they are into insurance services. Insurance services को थोड़ा देखें तो आप समझेंगे कि credit insurance is very important. वो क्या रहा है कि हम विलेज पुअर या पुअर को जो हम फंडिंग दे रहे हैं तो बहुत हद तक उनके डिफ़ॉल्ट होने के चांसेस हैं। तो हम यहाँ क्या करते हैं कि हम लोगों को वैसे क्रेडिट इंश्योरेंस तो नहीं हो रहा है, देखें लोन जो दे रहे हैं उस लोन की इंश्योरेंस नहीं हो रही है। अगर ऐसे हो सकता तो हमें एनपी की प्रॉब्लम ही नहीं होती। हम कोशिश ये करते हैं कि सारा का सारा पैसा इंश्योरेंस कंपनी से ही रिकवर कर लेते हैं अगर कोई डिफ़ॉल्ट होता है। बट यहाँ क्या हो रहा है, हम लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि जो बोरोवर है, यानी जो लेडी हमसे बोरो कर रही है, जो वुमेन एस एच जी और ये जॉइंट लाइबिलिटी ग्रुप में जो बोरो कर रही है, हम उसके और उसके हस्बैंड की इंश्योरेंस पॉलिसी की बात कर रहे हैं कि अगर उनको कुछ होता है तो उस केस में उनके पीछे देने वाला कोई नहीं रह जाएगा, तो उनके लाइफ इंश्योरेंस से जो मतलब कहीं कलेक्शन आएंगी वो हम इनके लोन सेटलमेंट में यूज़ करेंगे। अब देखेंगे इसमें कुछ गलत नहीं है, क्योंकि ये इंश्योरेंस कंपनी मार्केट में पैसा लगा रही है उस सेगमेंट में जहाँ पे वनरेबिलिटी है, ठीक है। अब इनको एक साइड तो पैसा नहीं मिल रहा, अगर इनको पैसा देना है तो सामने वाले को रिस्क लेना है, और उस रिस्क को कवर करने के लिए अगर वो इंश्योरेंस पॉलिसी करने की बात कर रहा है तो I don't think कि इसमें कोई प्रॉब्लम है। अब देखें Midland Micro FInance ने H D F C, I C I C, Kotak Mahindra, Old Mutual life insurance, various agencies हैं जिनसे टाइप कर रखा है, अपने बोरोवर्स के लिए पॉलिसी ले लेते हैं, अगर बोरोवर को कुछ हो तो वो वहाँ से उनकी लॉस सेटलमेंट हो जाती है। अब इसमें कस्टमर के अकाउंट में वो actual cost of insurance charge कर सकते हैं। अब इसमें क्या होता है कि देखें कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस कौन बियर करेगा, देखिए इंश्योर ये माइक्रो फाइनेंसिंग कंपनी के मार्जिन वैसे ही बहुत कम है, प्रॉफिट तो नहीं है, और अगर उनको इंश्योरेंस कॉस्ट भी लेनी पड़े तो वो उनके लिए और मुश्किल हो जाएगी। ये बहुत नॉमिनल सी प्राइस पे they try to cover up their clients, क्योंकि माइक्रो इंश्योरेंस है और बल्क प्रोसेस में। अब मैं आपको फ्लो चार्ट दिखाता हूँ जिसमें कि ये बेसिकली लोन कैसे इनिशिएट करते हैं। पहले ये एरिया का सर्वे करते हैं, micro financing institution specially Midland की बात कर रहे हैं, एरिया का सर्वे करते हैं, वहाँ पे सेंसिटाइजेशन ड्राइव करते हैं, बहुत सारे कैंप्स लगाते हैं जिससे लोगों को इनके बारे में पता चलता है। उसके बाद ये लोग पोटेंशियल टारगेट ग्रुप्स के साथ मीटिंग करते हैं, फिर वहाँ पे फॉर्मली ग्रुप फॉर्मेशन की मीटिंग की जाती है जिसमें जो ग्रुप मेंबर्स हैं उनको बुलाया जाता है, और उसके बाद एक उनको सेंटर ऑफिसर डिप्यूट किया जाता है जो इस पर्टिकुलर ग्रुप से डील करेगा। उसके बाद इस ग्रुप की according to their skill set, according to the requirement of that particular niche area, हम उनकी ट्रेनिंग वगैरह करते हैं। ट्रेनिंग के मल्टीपल लेवल्स हो सकते हैं। ट्रेनिंग होने के बाद उनको ब्रांच मैनेजर एक बार फील्ड पे विजिट करके इन्वेस्टिगेट करता है कि जो उनको हमने ट्रेन किया है, जो हमारा एक्सपोजर है इस पर्टिकुलर ग्रुप के साथ, वो रेलेवेंट है कि नहीं है। और <coughs> एक्सक्यूज मी, उनकी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट के बेसिस पे आप एलिजिबिलिटी टेस्ट करते हैं और ग्रुप लोन की एप्लीकेशन को प्रोसेस करते हैं। लोन की अप्रेजल के बाद, लोन की अप्रेजल मतलब जहां हम उसकी असेसमेंट कर रहे हैं, इसमें फाइव सीज ऑफ क्रेडिट भी रहता है जिसमें कोलेटरल को आप छोड़ के बाकी सारे एज it is applicable है। तो उसे अप्रेजल करने के बाद आप ये डिसाइड करते हैं कि लोन देना है कि नहीं देना है। लोन अगर देना है तो उसको फिर हमें सैंक्शन ऑर्डर देना पड़ता है। सैंक्शन ऑर्डर करने के बाद हमें वो अमाउंट इंडिविजुअल को क्रेडिट करना होगा, उसके अकाउंट में या उसको कैश में देना होगा। उसको हम कहते हैं डिसबर्समेंट। डिसबर्समेंट होने के बाद हम as a institution, as a lender ये इंश्योर करें कि जो पैसा जिस पर्पज़ के लिए दिया गया था वो उसी पर्पज़ के लिए यूज़ हो रहा है। जैसे बच्चे की पढ़ाई के लिए अगर दिया है तो उस बच्चे के स्कूल फ़ी पेमेंट होनी चाहिए, बच्चा रेगुलर होना चाहिए, बच्चे के रिजल्ट्स अच्छे आने चाहिए, ये सब इंश्योर करने का है। तो इसके लिए कैसे वो ऑफिशियल जो है बैंक, बैंक से, एन बी एफ सी से, माइक्रो फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशन से वो जाके टाइमली मल्टीपल विजिट्स के थ्रू वो उनके डॉक्यूमेंटेशन वेरीफाई कर सकते हैं। फिर उसके बाद हम आते हैं रीपेमेंट पे, जहाँ पे कस्टमर उसको वापस रीपे करना शुरू करता है लोन को। इसको आप मंथली इंस्टॉलमेंट नहीं बनाते हैं क्योंकि महीने में एक बार तो पेमेंट आती नहीं। ये वो क्लास है जिसमें हम डेली वेजर्स से डील कर रहे हैं, तो हम इनसे daily, weekly, fortnightly, bi monthly, monthly, ये, ये मतलब it depends, जो भी उनकी, उनकी कंफर्ट जोन रहेगी उसके हिसाब से we fix it up and loan की आ, पूरे प्रोसेस की मॉनिटरिंग होती है। मॉनिटरिंग मतलब हम यही इंश्योर करना चाह रहे होते हैं कि ये कहीं आ, पैसा लेके डूब ना जाए, है ना, डूब ना जाए, हट ना जाए, पीछे ना हो जाए, रिलेक्टेंट ना हो जाए थोड़ा सा। तो ये जो सारे पॉइंट्स हैं ये कहीं ना कहीं इसमें पूरे डिटेल में इन्होंने अपनी वेबसाइट के ऊपर डिस्प्ले किया हुआ है। तो आप इसको कभी भी आके अपना आ, फॉलो अप कर सकते हैं। बाकी इन्होंने अपनी कंपनी की मैनेजमेंट स्ट्रक्चर सब कुछ क्लियरली मेंशन किया हुआ है। एरिया ऑफ ऑपरेशंस अगर हम एक बार देख लें थोड़ा सा, तो इन्होंने अपना पूरा ज्योग्राफिकल कवरेज दिखाया कि इन्होंने सबसे पहले पंजाब से शुरू किया था। पंजाब में देखो पर कैपिटा इनकम दूसरे स्टेट्स के कंपेयर पंजाब, हरियाणा, हिमाचल थोड़ी बेटर है, लेकिन फिर भी इन्होंने देखा कि यहाँ पे MFI की स्कोप है, लेकिन कंपनीज नहीं है। ज़्यादातर कंपनीज साउथ इंडियन स्टेट्स में और ईस्टर्न पार्ट में कंसनट्रेटेड है। तो इन्होंने जो है पंजाब से स्टार्ट किया और धीरे धीरे करके इन्होंने बाकी स्टेट्स में भी अपनी ब्रांचेस अब डालनी शुरू कर दी। आपने देखा 250 प्लस इनके पास ब्रांचेस हैं। तो अगर हम देखें इनके यहाँ पे लोन प्रोडक्ट क्या है, देखें इन्होंने अपने एक टेबलर फॉर्म में प्रेजेंटेशन दिया हुआ है। स्वच्छता लोन, स्वच्छता लोन मीन्स क्लीनलीनेस के ऊपर है। शिक्षा लोन, बिजनेस लोन या इंडिविजुअल लोन, ये सब इन्होंने बताया। लोन साइज मतलब कितने अमाउंट तक का लोन सैंक्शन हो सकता है, हज़ार रुपये से छः लाख। कितना प्रीमियम चार्ज होगा वो एक्चुअल जो भी ऑन ग्राउंड सिचुएशन है जो इंश्योरेंस कंपनी ऑफर कर रही है। इंटरेस्ट रेट जो है वो पच्चीस परसेंट है। लोन प्रोसेसिंग के लिए वन परसेंट ये चार्ज करते हैं जीएसटी लगा के। Repayment frequency as per the choice, वैसे ही बाकी लोन्स भी हैं, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे कि मैक्सिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो अट्ठाईस परसेंट है बिजनेस लोन कैटेगरी में, क्योंकि ये पैसे से आप आगे अपनी सोर्स ऑफ इनकम बढ़ाएंगे तो उसके लिए। और इसका टेन्योर कितना है मैक्सिमम, इसका टेन्योर है चौबीस मंथ, चौबीस मंथ, चौबीस मंथ। सारे लोन्स के केसेस में चौबीस मंथ मीन्स दो साल के टेन्योर के ऊपर जा रहे हैं। सो, इसके साथ फ्रेंड्स हम आज का ये वाला सेगमेंट जो है इसको बंद करते हैं।